नमस्कार दोस्तों, आज के मार्केट सेंटीमेंट वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे अनुरोध करूंगा कि आपकी स्क्रीन पे जो पॉइंट्स आपको दिख रहे हैं उनको एक बार पढ़ लीजिए। मेरा कोई भी व्हाट्सएप ग्रुप या टेलीग्राम चैनल नहीं है और फेक कमेंट से आप कृपया करके सावधान रहिए। तो दोस्तों, जैसा कि हमने सोमवार के मार्केट सेंटीमेंट वीडियो में चर्चा की थी, वहां पे हमारा अंडरग्राउंड मनी फ्लो पॉजिटिव था। मार्केट की आज ओपनिंग तो ग्रीन में हुई, लेकिन दोस्तों नौ बज के बीस मिनट के आसपास हमें जो है मार्केट के इंट्राडे मनी फ्लो ने सजेस्ट कर दिया कि मार्केट वापस रेड जोन में मूव करेगी। तो यहाँ पे हमारा आज का जो न्यूट्रल पॉइंट था वो एल्गो पॉइंट के नज़दीक था उन्नीस तीन सौ सत्ताईस, और यहाँ पे जो है पहले चार पाँच मिनट में ही ज़बरदस्त तरीके से आपका इंट्राडे मनी फ्लो नेगेटिव था। तो मार्केट ने इमीडिएटली पाँच दस मिनट के अंदर जो है लगभग 80 पॉइंट का एक डाउन मूव दिखाया, लेकिन उसके बाद मार्केट वापस इंट्रा डे के दौरान जो है न्यूट्रल पॉइंट को टेस्ट करने आई। बेसिकली यहाँ पे जो है जो प्लेयर्स जिनकी वजह से अंडरग्राउंड मनी फ्लो पॉजिटिव था, यहाँ पे उनको एक एग्जिट प्रोवाइड की गई और उसके बाद मार्केट में एक बड़ी गिरावट देखने को मिली। और यहाँ पे मार्केट जो है आप देख सकते हैं कि लगभग 200 पॉइंट से ज़्यादा जो है नीचे की तरफ आ गई। तो यही अपडेट मैंने शेयर किया था और यहाँ पे हमें मनी फ्लो कैलकुलेट करना बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि मार्केट जो ईओडी ओपिनियन देती है मनी फ्लो के बेसिस पे, क्या उसको फॉलो करने वाली है, नहीं करने वाली। तो बेसिकली ये सब जानकारी आप तभी हासिल कर पाएंगे जब आप अपना एनालिसिस खुद करेंगे मनी फ्लो का, ताकि आपको इन सब चीज़ों के बारे में क्लैरिटी रहे। तो दोस्तों यहाँ पे जो मार्केट को एक सेंस हो गई थी कि मार्केट रेड जोन में जाने वाली है, आज उसका प्रमुख कारण था कि कैश सेलिंग स्टार्ट की गई थी। डेरिवेटिव्स की सहायता से जो है कल हमने देखा कि मार्केट के अंदर एक शॉर्ट अटैक हुआ था, कल मतलब सोमवार की मैं बात कर रहा हूँ, लेकिन आज यहाँ पे डेरिवेटिव्स के साथ साथ कैश सेगमेंट ने भी इसमें कंट्रीब्यूट किया। यहाँ पे एफ आई आईज ने जो है बयालीस सौ करोड़ के आसपास की सेलिंग करी, डी आई आईज ने कंट्रोल करने की कोशिश करी लेकिन वो कंट्रोल नहीं कर पाए। अगर हम कंट्रीब्यूशन की बात करें तो मार्केट को ऊपर ले जाने वाले स्टॉक्स में कोई भी हैवी वेट नहीं था। नीचे ले जाने वाले स्टॉक्स में आप देख सकते हैं इन्फोसिस, आईसीआईसीआई बैंक और एचडीएफसी बैंक आपको दिखाई देंगे।
और यहाँ पे सोमवार की तरह जो है पुट राइटर्स का आज भी यहाँ पे स्टॉप लॉस हिट कराया गया। तो कैश का मनी फ्लो नेगेटिव था, लेकिन यहाँ पे कैश के मनी फ्लो के नेगेटिव होने के पीछे बड़े प्लेयर्स का जो है कंट्रीब्यूशन हमें दिखाई दे रहा है पिछले कुछ दिनों से। डी टू सी रेशो आज फिर इंक्रीज हुई 4.98, यहाँ पे डेरिवेटिव्स ने मार्केट को कंट्रोल किया, लेकिन सोमवार को कैश ने डेरिवेटिव्स का साथ नहीं दिया था, लेकिन आज कैश ने भी डेरिवेटिव्स का साथ दिया मार्केट को नीचे ले जाने में। ऑप्शंस का मनी फ्लो नेगेटिव था, फ्यूचर्स का मनी फ्लो भी नेगेटिव था, यहाँ पे शॉर्ट बिल्डअप की तरफ इशारा किया जा रहा है और बड़े प्लेयर्स की पोजीशन में कोई बदलाव नहीं है। यहाँ पे वेस्टर्न एफ I I की पोजीशंस जो हैं वो प्रॉफिट में है, सिंगापुर एफ I I की पोजीशन लॉस में है। फ्यूचर्स ओपन इंटरेस्ट की बात की जाए तो ओपन इंटरेस्ट इंक्रीज हुआ, मार्केट डिक्रीज हुई, जो कि शॉर्ट बिल्डअप की तरफ इशारा करता है। तो यहाँ पे दोस्तों अगर वीडियो पसंद आ रहा है लाइक करिए, चैनल को Subscribe करिए और बेल आइकन को क्लिक भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे अगर हम समरी के तौर पे देखें तो सरफेस मनी फ्लो के अंदर कैश का मनी फ्लो नेगेटिव है, ऑप्शंस का मनी फ्लो भी नेगेटिव है, फ्यूचर्स का मनी फ्लो भी नेगेटिव है। तो सरफेस मनी फ्लो हमें वीकनेस की तरफ इशारा कर रहा है। एफ I I की बात की जाए, कैश का मनी फ्लो नेगेटिव है, ऑप्शंस का मनी फ्लो नेगेटिव है, फ्यूचर्स में भी उनकी शॉर्ट पोजीशंस हैं जो वो कैरी फॉरवर्ड कर रहे हैं। तो बेसिकली एफ I I का ओपिनियन भी मार्केट के प्रति इस समय वीकनेस का बनता हुआ दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों अंडरग्राउंड मनी फ्लो मैंने इस वीडियो में एक स्क्रीनशॉट के द्वारा शेयर कर दिया है, तो मुझे उम्मीद है कि जो आप इंट्राडे मनी फ्लो को ज़रूर देखेंगे ताकि आप वहां पे अपना एक सही कंक्लूजन निकाल सकें। इस वीडियो का एक डिस्क्लेमर भी है जो कि आपको अपनी स्क्रीन पे दिख रहा होगा। वीडियो मैंने सिर्फ एक Educational, Learning और इन्फॉर्मेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बनाया था। यहाँ पे मेरी आपको कोई सजेशन, सलाह या राय नहीं है कि आप किसी भी स्टॉक या इंडेक्स में बाय, सेल या होल्ड की पोजीशन बनाएं। किसी भी निवेश या ट्रेड से पहले अपने फाइनेंशियल प्लानर या इन्वेस्टमेंट एडवाइजर की सलाह जरूर ले लें। केवल उन्हीं की सलाह के ऊपर किसी तरह के निवेश या ट्रेड का निर्णय लें। जो भी जानकारी मैंने आज की इस वीडियो में दिया है सभी डेटा पॉइंट्स पे आधारित है। सभी डेटा पॉइंट्स पब्लिक डोमेन में अवेलेबल है, जिनको आप खुद जाके क्रॉस चेक, क्रॉस वेरीफाई कर सकते हैं। मेरे द्वारा दी गई जानकारी 100% गलत साबित हो सकती है, इसलिए मेरी दी गई किसी भी जानकारी के ऊपर किसी भी तरह का कोई भी निवेश या ट्रेड का निर्णय ना ले। तो दोस्तों आज का मार्केट सेंटीमेंट वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। हम कल फिर मिलेंगे मार्केट सेंटीमेंट के नए वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, एक नई सीख के साथ, एक नई Learning के साथ। तब तक आप अपना ध्यान रखें।